दिपिका ककड इब्राहिम और शोईब इब्राहिम के प्री मिच्ची और बेबी के हो जाने के बाद से सबा इब्राहिम को सोशल मीरिया पर किया जा रहा है बुरे तरीके से ट्रॉल वेल बीते दिन शॉइब ने अस्पताल से एक तस्वीर भी शेर की थी जहाँ वो अपनी पतनी दिपिका पर प्यार लुटाते नजर आये और उस पर कैप्शन लिखा था And the journey of parenthood begins इस तस्वीर पर भी कमेंट्स के जरिये यूजर्स सबा को कर रहे हैं ट्रॉल इस तस्वीर पर ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि सबा इब्राहिम कहा है भूल गई कि भावी दिपिका ने इसकी शादी में क्या क्या किया अब जब भावी को जरूरत है तो सबा यहां नहीं है इसी तरीके के कमेंट्स के साथ सबा पर सवाल उठाय जा रहे है वेल आप लोगों को बता दें कि सबा इब्राहिम इसलिए चुप है क्योंकि खुच शॉइब और दिपिका ने सबको मना किया है कि अभी बेबी के बारे में तब तक कोई बात नहीं करेगा जब तक बेबी NICU से बाहर नहीं आ जाता वही डॉक्टर्स ने शॉईब और दिपिका को सिर्फ एक इंसान के अस्पताल में रुखने की इजाज़त दी है और दिपिका के साथ शॉईब रुके हुए है जी हाँ, अस्पताल में परिवार नहीं रुक सकता इसलिए परिवार घर पर है बात करें सबा की तो सबा के भाई और भावी ने ही सबा से कहा है कि बेबी के बारे में सोशल मीडिया पर कोई बात नहीं करनी इतना ही नहीं शॉइब इब्राहिम ने वादा भी किया है कि जब पच्चा ठीक हो जाएगा NICU से बाहर आ जाएगा तो वो खुद आप लोगों को बेबी के बारे में बताएंगे रही बात सबा की चुपी की तो किसने कहा कि सबा चुप है सबा इब्राहिम ने तो शॉइब और दिपिका की तस्वीर को अपने सोशल नेट्वरकिंग अकाउंट पर शेर भी किया है और उनके पेरेंट हुट की जर्नी पर किया है रियाक्ट सबा ने सिर्फ एक ही वोर्ड में अपना रियाक्शन दिया सबा इब्राहिम ने अपने भाई भावी की तस्वीर शेर करते हुए लिखा माशा अल्लाः सबा की दुआएं उनके भाई भावी के साथ हैं इसलिए ट्रॉलर्स अपना काम करें क्योंकि इब्राहिम तो एक साथ बहुत खुश है और इस नए सफर को इंजॉई कर रहे है फाइनल काट न्यूस टेस्क